तो जैसे कि अगर आप लोग मेरे को काफ़ी समय से फॉलो कर रहे हो तो आप लोगों को पता है कि कितनी सारी नई गाड़ी आने वाली हैं और कितने इलेक्ट्रिक व्हीकल आने वाली हैं और महिंद्रा कितनी सारी लाने वाली है। तो इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Mahindra XUV 300 का इलेक्ट्रिक वर्जन लाने वाली है, मगर उसको नाम चेंज करके लाएगी भैया, ऐसे थोड़ी ला देगी, वो उसका नाम रखेगी XUV400। तो इस वीडियो में उसी के बारे में बात करूँगा कि क्या प्लानिंग है महिंद्रा कंपनी की, वो कब तक उसे लॉन्च कर सकती है और क्या कर रही है, उस किस प्लेटफॉर्म पर बनाएगी और किस साथ उसकी पार्टनरशिप है, सब बताऊंगा मैं। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो इस वीडियो पूरी एंड तक देखना। तो बिना किसी तरीके से स्टार्ट करता हूँ वीडियो को। तो महिंद्रा 13 नई व्हीकल लॉन्च करने की तैयारी में है, जिसमें से 8 सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल होंगे। इन मॉडल को 2027 तक लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही है महिंद्रा। जो इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च करेगी 8, उनमें से ई के you hundred और XUV700 जैसी गाड़ियाँ शामिल हैं। अब इस लिस्ट के अंदर एक नया नाम जुड़ा है जो कि है Mahindra XUV400। Auto का इंडिया की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग Mahindra Group के ऑटो और फार्म सेक्टर के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर राजेश जेजुकर ने कहा है कि कंपनी XUV300 के इलेक्ट्रिक वर्जन पर काम कर रही है। कंपनी XUV300 के इलेक्ट्रिक वर्जन के लिए XUV400 के नाम से इस्तेमाल कर सकती है। मतलब XUV300 का वो इलेक्ट्रिक वर्जन लाएगी मगर उसका नाम चेंज कर देगी XUV400। हालांकि फिलहाल अभी तक फाइनल नहीं है, बस ऐसा उन्होंने कहा है। पहले कहा जा रहा था कि Mahindra XUV400 के नाम से मिड साइज SUV लाई जा सकती है, जो XUV300 और XUV500 के बीच में प्लेस की जाएगी। H2O4 code name वाली इस मिड साइज SUV को फोर्ड के भी प्लेटफॉर्म पर बनाने की योजना है, जिससे हुंडई क्रेटा और किया सेल्टोस का टक्कर देने के लिए लाया जाएगा। लेकिन अब महिंद्रा और फोर्ड की जो पार्टनरशिप थी अब खत्म होने वाली है। अगर आप लोगों को नहीं पता, महिंद्रा और फोर्ड ने पार्टनरशिप कर रखी थी बहुत पहले से ही कि वो साथ मिलकर गाड़ी बनाएंगे, मतलब अपना प्लेटफॉर्म शेयर करती रहेंगी। अब वो खत्म होने वाली है। तो जैसे कि मैं कह रहा था कि महिंद्रा और फोर्ड की पार्टनरशिप खत्म होने वाली है, तो XUV300 की जो इलेक्ट्रिक वर्जन आएगा उसको XUV400 के नाम से पेश किया जाएगा, क्योंकि ये पार्टनरशिप खत्म हो रही है तो थोड़ा चेंज करने की प्लानिंग है अब महिंद्रा की। और मैं आपको ये बता दूं, कंपनी ने 2020 के ऑटो एक्सपो के अंदर XUV300 का इलेक्ट्रिक वर्जन की एक झलक दिखाई थी। अगर आप लोगों ने मेरी ऑटो एक्सपो वाली वीडियो नहीं देखी तो आप वो भी जाकर देख सकते हो, क्योंकि मैंने इसके बारे में वीडियो बनाई थी, मतलब दिखाया था उसमें कि हाँ इसका ही मॉडल आने वाला है। ये महिंद्रा इलेक्ट्रिक स्केलेबल और मॉड्यूलर आर्किटेक्चर प्लेटफॉर्म पर बेस्ड होगी। इसे दो वेरिएंट में उतारा जाएगा, एक 350 भी और एक 380 भी। जहां lower spec model Nexon electric vehicle को टक्कर देगा, वहीं high spec variant M G Z electric vehicle और हुंडई कोना इलेक्ट्रिक व्हीकल जैसी गाड़ियों को मुकाबला देगा।
तो अगर आप लोगों को भी लेटेस्ट अपडेट या लेटेस्ट बाइक्स कार्स के बारे में जानना है तो आपको मेरे चैनल में जुड़े रहना पड़ेगा। और अगर आपको बाइक्स कार से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हो, और अगर चाहो तो फॉलो भी कर सकते हो। बाकी इस वीडियो को सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे, वीडियो लगी तो आपको पता है क्या करना है, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।